आप देख रहे हैं नमबर वन डिजिटल न्यूज चैनल टीडी न्यूज सच्ची और बरी खवर स्पॉंसर बाई जी इंटीरियर पटना आप देख रहे हैं डीडी न्यूज पर तुड़े स्पेशल और आज भारतिय इतिहास के एक बहुत खास विक्ति की पुन्यति थी है और वो कोई नहीं वो हैं अमारे देश के सबसे बहले ब्रधान मंत्री श्री पंड़त जोहरलाल नहरू चले जानते हैं उनके बारे में कुछ खास बात है पंड़त जोहरलाल नहरू का जन 14 नमबर 1689 में इलाहबाद के एक धन्यद्य परिवार में हुआ था उनके पिता का नाम मोती लाल नहरू और उनकी माता का नाम स्वरूप रानी था पिता पेशे से वकील थे, उनकी तीन पुत्रियां थी और जोहरलाल नहरू उनके एक लोते पुत्र थी स्वतनिता भारत के पहले पुधान मंत्री थे बच्चों के प्यारे चाथा नहरू के रूप में पांडेक यौहरलाल नहरू गेश को प्रजति के बद पढ़ ले जाने वाले खास पर प्रदर्शक थे जो आहरलाल नहरो को दुनिया के बेहतरीन स्कूलों और विद्यालों में सिक्षा प्राप्त करने का मौका मिला था उन्होंने अपनी स्कूली सिक्षा हैरो और कॉलेज की सिक्षा थ्रिनेटी कॉलेज लानने से पूरी की थी उन्होंने अपनी लौ की दिग्री थाम्प्रेज बिश्व वित्याले से पूरी की हार और थाम्प्रेज में पढ़ाई कर कि वो 1912 में नहरुजी ने बार की उपादी ग्रहन की और वे बारात लो में बुलाए गए पंडित नहरु शुडू से ही गांधी से प्रभावत रहे और 1912 में कॉंग्रेस से जुड़े 1920 में प्रताबगर के पहले किसान मोचे को संगधित करने कश्रे उन्हे ही जाता है 1928 में लगनव में साइमन कमिशन की विरोध में नहरु खायर हुए और 1930 में नमकांदोलन में वो गिरफतार भी हुए उन्हेंने छे माह जेल कार दी 1935 में अलमूर जेल में आत्म कथा दिखी उन्हेंने कुल नौ बार जेल यात्राइए जी उन्हेंने विश्व भ्रमन किया और वेंतराश्ट्रे नायक के रूप में पहचाने गए उन्हेंने छे बार कोंगे सद्यक्ष के पत पर सुशोभित किया नहरु के काड़ेकाल में लोकतांतरिक परंपराओं को मजबूत करना राष्ट्र और संभिधान के धर्मिनर पेक्ष चरितर की स्थाई भाव फ्रदान करना और योजनाओं के माध्यम से देश की अट विवस्ताओं को सुचारू करना उनके मुख्यों देश है नहरु पाकिस्तान और चीन के साथ भारत के संबंदों को सुधार नहीं कर पाए उन्होंने चीन की तरफ में तरता का हाथ भी बढ़ाया लेकिन उन्यसो पासट में चीन ने धोका दिया और आक्रमन कर दिया चीन का आक्रमन वाहरलाल के लिए एक बड़ा छटका था और शायद इसी वजह से उनकी मौत भी हुए अजादी के पहले कठत अंतरीन सरकार और आजादी के बाद 1947 में भारत के प्रधान मंतरी बने और 27 मैं 1964 को उनके निधन तक वे इस पद पर बने रहे प्रहलाल नहरू की 27 मैं 1964 को दिल का दोड़ा पढ़ने से उनकी मृत्ती हो गई धन्यवाद नमस्कार मैं हूँ पाडितोस कुमार अगर आपको तुमारा यह वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां हमें सब्सक्राइब करना और फॉलो करना ना भूले ताकि आप देश दुरिया की कोई ख़बर मिस न करें चाहे कोई ब्रेकिंग न्यूज हो या क्रोना वाइरस से जोड़ी कोई भी अपडेट पोलेटिक्स हो या आपकी हक से जोड़ी कोई ख़बर इलेक्शन की कोई न्यूज हो कंट्रवर्सी की कोई न्यूज हो या फिर कोई वाइरल वीडियो सब कुछ मिलेगा टीडे न्यूज पर तो जुरे रहे हमारे साथ और देखते रहे टीडे न्यूज सच्ची और बड़ी ख़बर